नमस्कार, आप देख रहे हैं Gbn24 News, आपके साथ मैं हूं राशि। आइए खबरों की शुरुआत करें।
पोतियाहाट प्रखंड के सरकारी फुलवाड़ पंचायत अंतर्गत सूर्या टोला में चौदह वित्त आयोग से बनी सोलर आधारित जल मीनार अब तक शुरू ही नहीं हुई है। जहां ग्रामीण बताते हुए कि चार महीने पूर्व ये जल मीनार का कार्य पूरा हो चुका था, लेकिन आज तक हम लोगों की प्यास नहीं बुझ पाई है। आखिर कैसे बुझेगी प्यास? यहां के जनप्रतिनिधि और पदाधिकारी की प्यास जरूर बुझी।
जी नमस्कार, इस वक्त हम मौजूद हैं गोड्डा जिले के पोड़ियाहाट प्रखंड के सकरी फुलवार पंचायत के एक ऐसे गांव में जिसका कि शायद आने के लिए मुख्य मार्ग तक नहीं है और उस गांव का नाम है सूर्याडी। और यहाँ जब मुख्य मार्ग नहीं है तो यहाँ के लोगों को मूलभूत सुविधा से भी वंचित रखा जाता है। सबसे पहले मूलभूत सुविधा कि यहाँ पे आने के लिए सड़क नहीं है। दूसरी जो मूलभूत सुविधा है कि पेयजल की व्यवस्था, पेयजल की व्यवस्था तो शायद यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं वो अपने फंड से राशि निकाल कर इस जल मीनार का निर्माण तो करवा दिया गया, लेकिन जल मीनार के निर्माण करवाने का जो उद्देश्य रहा वह शायद यहाँ के जनता को उसका लाभ नहीं मिल पा रहा, क्योंकि यहाँ के यहाँ के ग्रामीण से जब हमारी बात हुई तो ग्रामीणों का कहना हुआ कि कुछ दिन पहले ही, लगभग दो से तीन महीना पहले इस जगह पे जल मीनार ये बन के कंप्लीट हुआ था, लेकिन आज तक इस पर पानी की एक बूंद भी नज़र नहीं आई और ना यहाँ के लोगों की प्यास कभी बुझी है। अब सबसे बड़ी सवाल ये है कि यहाँ पे योजना बोर्ड नहीं लगी है, जिससे हम ये स्पष्ट नहीं कर सकते हैं कि आखिर ये किस विभाग से बना है, किस मद से बनी है। लेकिन जिस प्रकार टंकी की जो साइज है, इस साइज को देख के हम अनुमान लगा सकते हैं कि ये चौदहवें वित्त या पंद्रहवें वित्त से लगी, यानी कि मुखिया के मद से लगाया गया जल मीनार है। क्योंकि अगर ये पीएचडी का लगाया रहता तो इसकी जो टैंक है वो कम से कम पाँच हज़ार लीटर की रहती है। अब यहाँ पे कुल कितने ग्रामीण है, कितने घर हैं, उसकी सारी जानकारी हम देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा लोग हैं, हम उनसे भी ज़रा बात करेंगे जाकर। ग्रामीण मौजूद है, हम इनसे बात करेंगे आखिर ये जल मीनार कितने दिन पहले बनी है और यहाँ पे क्या स्थिति है और कितने लोग इस जल मीनार से पानी पीते हैं। यहाँ पे कुछ महिलाएं हैं, इनसे हम बात करेंगे कि आखिर क्या इसका स्थिति है। अच्छा, ये जल मीनार जो पानी का टंकी बना है, कितना दिन पहले बन रहा है?
बोलने कितना दिन पहले?
चार महीना भे गेलो ई टंकी गंड नहीं निकललो पानी।
यहाँ आज तक पानी निकला है टंकी से? बना के जाने चार महीना पहले गया, लेकिन आज तक पानी से टंकी नहीं निकला है।
हाँ नहीं निकललो पानी टंकी सुरजाडीह।
और कौन सा गांव है? अच्छा, ये जो गांव में आने के लिए कहीं मेन रोड है, सड़क है कहीं?
नहीं छो उ टोल उ टोलवा छो मेन रोड ई।
कैसे आते हैं?
टोलवा नहीं छो मेन नहीं छो।
ये टोला में मेन रोड भी नहीं है। अब बरसात के दिन में आप लोग क्या ये है कि इस पर अगर कीचड़ वगैरह होता है तो इसी रास्ते से आना जाना रहता है।
हाँ यही रास्ता से आना जाना।
देख सकते हैं कि ना तो यहाँ पे आने के लिए मुख्य सड़क है, ना तो पीने के लिए शुद्ध पेयजल की व्यवस्था है। पेयजल की व्यवस्था आखिर हो कहाँ से, जब यहाँ के जनप्रतिनिधि सुस्त है, यहाँ के विभाग सुस्त है, तो जब चौदहवें या पंद्रहवें वित्त से लगी गई जल मीनार जो है कि काफ़ी दिनों से बंद पड़ी हुई है। बंद क्या है ये आज तक हम मान सकते हैं कि स्टार्ट ही नहीं हुई, जो कि ग्रामीण कहते हैं। लेकिन क्या अब तक इस पे लाभ मिलेगी यहाँ जनता को या फिर नहीं लाभ मिलेगी, और कुल कितने आबादी है इस गांव में, जरा बात करेंगे।
हिने के बोलतो हिने?
अच्छा, कितना आदमी है इस गांव में? कितना आदमी रहता है लगभग?
अपन हाँ तो क्या घर से की गेलै?
कितना घर है नहीं जानते हैं। कितना घर होगा लगभग गांव में? कितना लंबा गांव है इस टोला में? पंद्रह बीस घर। आदमी कितना होगा लगभग?
यही चापाकल से पानी सब पीते हैं।
और यहाँ पीने के लिए और भी कुछ व्यवस्था है?
नहीं।
सिर्फ एक चापाकल के भरोसे पंद्रह घर चल रहा है।
इतना।
जिस प्रकार की ग्रामीण कहते हैं कि एक चापाकल के भरोसे पूरी सी पूरी पंद्रह से बीस घर पानी पीते हैं और वो भी खराब पड़ी हुई है। और जलमीनार की स्थिति तो आप कैमरा सहयोगी से कहेंगे एक बार जलमीनार की स्थिति दिखा। पूरा बस्ती वाला।
पूरा बस्ती वाला।
और भी
एक ही यही चापाकल है।
एक ही एक ही
पीने के लिए और भी कुछ जगह है यहाँ पानी
कोई व्यवस्था नहीं है।
नहीं नहीं एक ही चापाकल एक ही।
खराब होता तो हम लोग प्राइवेट मिस्त्री बुला के बनवाते हैं चंदा लगा के।
चंदा लगा के बनाना पड़ा।
तो
ये जो जल मीनार लगा है तो ये कभी चालू नहीं हुआ।
हम्म। नहीं ना कभी नहीं इसका तो इसको सब एक बूंद पानी नहीं निकला है अभी।
के हम सामने में देखिले की बोलबो हम
और यहाँ पर पर जो ग्रामीण जो लोग जो हैं एक ही यही चापाकल से आश्रित हैं सब।
बस बस बिल्कुल एकदम यहाँ से वहाँ तक पूरा गांव वाला यही चापाकल का पानी पीता है, यूज करता है सब।
अच्छा, ये जलमीनार बना के मंदिर बना हुआ, क्या लग रहा है आप लोगों को?
ये मंदिर जैसा लग रहा है।
मंदिर जैसा लग रहा है ना?
हाँ इसमें ये कोई मूर्ति बैठा देता है तो चापाकल बगल में नहा सुना के लोग पूजा वूजा करता है।
मतलब ये जल मीनार किसी काम का नहीं है, एक चपा नल है उसी से काम चल रहा है।
ये कोई काम का नहीं, नहीं पानी पीने का है, नहीं कोई मंदिर बना है। ये कोई हमको लगता है ग्वाल त्वाल घर बना के अपना बिल उठा के भाग गया ठेकेदार।
कुछ नहीं। हम्म, कौन सा पंचायत है ये?
ये सकरी फुलवार पंचायत है, सु, सुनील हंसदा मुखिया है हम लोगों का, और गांव सुरजाडीह हुआ।
गांव। अच्छा, गांव कौन सा है? अच्छा, एक बात बताएं कि जिस प्रकार अभी हम जब यहाँ पे आए तो यहाँ कोई मुख्य सड़क नहीं देखा आने के लिए इस गांव में,
ना यहाँ सड़क तो कहा है ये नहीं, कोई सरकार बना ही नहीं, रात का सड़क मिलेगा यहाँ से।
कि गांव भी घुसने के लिए सड़क नहीं है।
कोई सड़क फड़क यहाँ नहीं बनता है, यहाँ का सरकारें नहीं है।
क्या विकास हुआ इस गांव का? कुछ विकास हुआ?
यहाँ कुछ विकास नहीं हुआ, यहाँ एक सौ फीट मा-, मात्र पीसीसी हुआ और कुछ नहीं हुआ है।
एक सौ फीट पीसीसी हुआ, वही काफ़ी है।
हाँ, और बस बस वही काफ़ी है,
और पेयजल की व्यवस्था तो एक देख सकते हैं कि न मंदिर है ना मस्जिद है ना
बस एक, एक ही चापाकल है, नहीं है।
न घर न दुआर न यार कुछ नहीं कुछ हुए नहीं देखे
घर द्वार, घर द्वार भी नहीं मिला है
हाँ।
न आने के लिए मुख्य मार्ग है आपके गांव में, और ये जल मीनार जो बनाया गया है इससे आप लोग को कोई फायदा नहीं होता
ना। कुछ
कुछ।
है।
की फायदा हो तो
खराब होने के बाद बोले कि प्राइवेट से हम लोग मिस्त्री बुलाते हैं।
प्राइवेट में तो दो सौ एक सौ चंदा लगा के आरो बस कुआं पानी पी पी के आरो चंदा लगा मिस्त्री खोजल जाए वहाँ पड़े हाट से आवो तब जगह ठीक कर।
अगर ये जलमीनार ठीक हो जाए तो कितने लोग इससे पानी पियेंगे लगभग? कितना घर?
बोले पच्चीस तीस घर।
पच्चीस तीस घर।
हम्म।
जिस प्रकार की देखा जा रहा है कि एक जलमीनार लगी हुई है पूरी 25 से 30 घर के बीच में, वो भी जल मीनार अभी तक अधूरा पड़ा हुआ। और यहाँ के लोगों की जो प्यास थी, जिस उम्मीद से लोग यहाँ पे जल मीनार को देखा गया था, तो शायद उनके अंदर की एक उम्मीद जगी होगी थी कि शायद अब हमें यहाँ पीने के लिए स्वच्छ जल मिलेगी, लेकिन स्वच्छ जल मिले तो मिले कहाँ से? जब यहाँ ठेकेदार के पैकेट गर्म होते हैं, जनप्रतिनिधि के पैकेट गर्म होते हैं, तो आखिर ऐसे जनप्रतिनिधि और ऐसे ठेकेदार की क्या आवश्यकता जो कि सिर्फ अपने पैकेट गर्म करने का जनता की प्यास ना बुझा सके। फिलहाल देखते हैं इस खबर पे क्या कार्रवाई होती है और कब तक इस जल मीनार की स्थिति ठीक ठाक होती है। फिलहाल के लिए दीजिए इजाज़त और मैं Ajay Kumar, Gbn24 news के लिए गोड्डा।
इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। अपडेट्स के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।